हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे पंजाबी STYLE rajma मसाला और साथ में खिले खिले Jeera Rice. अगर आप राजमा रात में भिगोना भूल गए हैं और कैसे बना सकते हैं तो वो भी बताऊंगी। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें। यदि आप इस मेथड से Rajma Chawal बनाते हैं ना तो ये मेरी गारंटी है कि आपके Rajma Chawal बाहर से भी अच्छे बनने वाले हैं। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ 250 ग्राम राजमा लिए हैं। ये चित्रा राजमा है जिनको मैंने रात में भिगो के नहीं रखे हैं। आप भी अक्सर कभी-कभार बनाने का मन होता होगा और रात में भिगोना भूल जाते होंगे तो आप इस तरीके से राजमा बना सकते हैं। तो मैंने राजमा को अच्छी तरह पहले वॉश करूँगी, उसके बाद इसमें पानी डालूँगी। तो मैं यहाँ पानी इतना डालूँगी कि अच्छी तरह राजमा डूब जाए और उसके बाद इसमें मैं एक चम्मच नमक ऐड करूँगी। तो जब आप राजमा भिगोना भूल जाते हैं तो आप उसमें एक चम्मच नमक और एक चुटकी आप बेकिंग सोडा, जो खाने वाला सोडा होता है ना, जिसे मीठा सोडा भी बोलती हैं, उसको ऐड कीजिए और इसको एक चम्मच से अच्छी तरह मिक्स कर दीजिए। उसके बाद हम कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और एक गैस की फ्लेम को हम तेज़ करेंगे और तेज़ फ्लेम पर हम इसको अच्छी तरह प्रेशर कुक करेंगे। मतलब इसमें कम से कम हमें चार सीटी लानी है और उसके बाद इसको आराम से हमें ठंडा होने देना है। ज़्यादा इसको तुरंत हमें सीटी निकाल के खोलना नहीं है। अच्छी तरह ठंडा होता है तब तक हम अपने Jeera Rice की तैयारी करते हैं। तो मैंने दो कटोरी चावल लिए है, बासमती राइस लिए हैं और इस कटोरी से मैंने मेजरमेंट किया है। तो इसको अच्छी तरह वॉश कर लिया है। अब जब भी आप जिस भी चीज़ से मेजरमेंट करें उसी का डबल पानी लेना है। तो मैंने इस कटोरी से मेजरमेंट किया है तो दो कटोरी मैंने चावल लिए हैं तो मैं इसमें चार कटोरी पानी डालूंगी और इस चावल को कम से कम दस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। आपके चावल कोई भी क्वालिटी के हो, अगर आप इस मेथड से बनाएंगे तो चावल एकदम खिले खिले बनेंगे। तो मैंने एक अब दस मिनट के बाद मैंने एक कढ़ाई ली है जिसमें मैं दो चम्मच घी ऐड करूँगी। आप इसकी जगह ऑयल ऐड कर सकती हैं। अब घी में मैं थोड़ा सा बहुत सारा जीरा और थोड़ी सी गरम मसाले ऐड करूँगी, जिसमें दो लौंग है, एक इलायची है और थोड़ा ये दो स्टार हैं। इससे खुशबू बहुत अच्छी आती है। आप इसकी जगह और भी दालचीनी वगैरह डाल सकते हैं। आप इसकी जगह काजू, इसमें काजू भी ऐड करते हैं साथ में, और थोड़ी सी हरी मटर डाल सकते हैं, जिससे आपके चावल और भी अच्छे बनेंगे। जब कोई गेस्ट वगैरह आता है तो इस तरीके से आप राइस बना सकते हैं। आपने कभी शादी वगैरह में गए होंगे, वहाँ खाए होंगे, तो इसी तरीके से चावल बनते हैं। तो मैंने चावल और पानी इसमें ऐड कर दिया है और इसको एक बार चला देंगे और उसके बाद अब उसके बाद इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे और गैस का फ्लेम इस वक्त मैंने तेज़ कर रखा है। जब इसमें एक बॉयल आ जाएगा तो उसके बाद हम ढक्कन बंद करके और गैस का फ्लेम बिल्कुल मीड-, मीडियम भी नहीं करेंगे, स्लो कर देंगे और स्लो करके इसको 10 मिनट तक ढककर पकाएंगे। तो देख सकते हैं बॉयल आ गया है और इस वक्त मैं इसको ढक दूंगी और गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो कर दूंगी और घड़ी देखकर 10 मिनट पकाऊंगी। तो चलिए अब हम तैयारी करते हैं अपने राजमा बनाने की।
तो मैंने ये चार टमाटर का पेस्ट अच्छी तरह बना के रख लिया है और ये पहले से तैयारी कर लो तो सब्ज़ी या कोई भी सब्ज़ी बनाओ तो बहुत जल्दी बन जाता है। ये मैंने दो बड़ी प्याज हैं और इसमें दो हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा और पाँच लहसुन की कली, इन सबको साथ में पीस कर मैंने रख लिया है। तो बस कुछ सूखे मसाले लिए हैं जिसमें दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च है, आधी चम्मच हल्दी पाउडर और दो चम्मच धनिया पाउडर है। और ये मैंने एक छोटी सी प्याज बारीक चॉप करके रखी है और इसमें दो हरी मिर्च हैं। तो मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकती हैं अगर आप तीखा नहीं खाते हैं। हम लोगों को तीखा बहुत पसंद है इसलिए थोड़ा सा तीखा चटपटा बनाती हूँ। और ये कुछ मैंने खड़े मसाले लिए, इसमें जीरा है, काली मिर्च है चार और चार ही लौंग है, दो छोटी इलायची, तेज़पत्ता और ये सूखी हुई लाल मिर्च बड़ी वाली साबुत। तो बस सामान हमारा रेडी है। तो राजमा चेक करते हैं। तो मैंने कुकर खोल के राजमा देखा है तो थोड़ा इसको हाथ से मैश करके देखेंगे। तो इस तरीके से देखिए, तो ये एट्टी परसेंट पक चुका है पर ट्वेंटी परसेंट रह गया है, पर बाद में हम मसाला डालने के बाद पकाएंगे तो वो भी पक जाएगा। तो चलिए हम मसाले की तैयारी करते हैं। तो मैंने कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल ऐड किया है और इसमें जो मैंने खड़े मसाले लिए थे उनको ऐड कर दूँगी। तो सारे खड़े मसाले ऐड कर दिए जिसमें इलायची वगैरह जो भी थी, जो लौंग वगैरह, काली मिर्च सब मैंने ऐड कर दिया और जो प्याज है वो भी ऐड कर दूँगी। और इस समय मैंने गैस का फ्लेम मीडियम कर रखा है, बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं कर रखा, नहीं मसाले जो हमने सूखे ये जो खड़े मसाले डाले थे ना एकदम जल जाते हैं और इसका जो फ्लेवर होता है वो अच्छी तरह नहीं आ पाता है। तो आप देख सकते हैं जो मैंने प्याज डाली थी वो हल्की सी हल्की सी ब्राउन हो रही है। तो इस स्टेज पर हम इसमें सूखे मसाले ऐड कर देंगे और सूखे मसाले आप जैसे ही ऐड करें वैसे ही आप प्याज और लहसुन और अदरक का जो हमने पेस्ट बना के रखा था ना उसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे। नहीं अगर आप ज़्यादा देर सो सूखे मसाले ऐड करके रखेंगे ना तो आपके मसाले जल जाएंगे और अगर आपके मसाले जल जाएंगे तो सब्ज़ी में वो टेस्ट नहीं आने वाला है। तो ये छोटे छोटे टिप्स को आपको ध्यान देना होगा। तो बस इसको अच्छी तरह पकाएंगे। तो ये देख सकते हैं आसपास ये इस तरह का तेल अगर आसपास दिखने लगे तो इसका शाइन है कि आपका मसाला अच्छी तरह पक चुका है, मतलब मसाले ने तेल छोड़ दिया है। तो बस अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। जो हमने टमाटर की प्यूरी अच्छी तरह बना के रखी थी ना, चार टमाटर अच्छी तरह पीस के रखे थे, उसको ऐड कर दूंगी। और टमाटर जैसे ही आप ऐड करें इसमें थोड़ा सा आप नमक ऐड करें और नमक थोड़ा आप हिसाब से ऐड करें, क्योंकि हमने जब राजमा पकाया था उसमें भी नमक ऐड किया था, तो उसी के अकॉर्डिंग आप नमक ऐड करें, नहीं तो ज़्यादा हो सकता है नमक। तो बस अच्छी तरह टमाटर जब तक पक रहा है मसाला, हम चावल चेक करेंगे कि हमारे चावल कैसे हो, क्योंकि दस मिनट हो गए हैं।
तो देखिए चावल कितना खिला खिला बन गया और दो कटोरी चावल कितने ज़्यादा ऊपर तक आ गए हैं और चावल बहुत खिला खिला बना है, खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। जो हमने इसमें खड़े मसाले डाले ना, अगर आप इसमें थोड़े से काजू वगैरह डाल देते या फिर मटर डाल दोगे ना तो ये दिखने में भी अच्छे होंगे और खाने में और भी शाही हो जाएँगे। तो बस थोड़ा सा चला देंगे कि हल्के से चिपके ना नीचे से, और उसके बाद इसको ढककर हम रख देंगे और उसके बाद जब राजमा बन जाएगा तब हम इसको सर्व करेंगे। तो बस मैंने ढक के रख दिया एक साइड और मसाला चेक करेंगे तो टमाटर भी अच्छी तरह पक गया है। अब इसमें थोड़ा सा एक चम्मच अमचूर पाउडर डालेंगे। आप बोलेंगे कि टमाटर भी डाला है, अमचूर भी पाउडर। एक्चुअली आजकल टमाटर इतने खट्टे नहीं आते हैं और अगर राजमा अच्छा सा तीखा खट्टा मसालेदार ना हो फिर वो पंजाबी STYLE कैसा हुआ। तो ये सारे सारी चीज़ें आना बहुत ज़रूरी हैं। तो मैंने अब सारा मसाला जो राजमा पका हुआ रखा था ना उसमें सारा मसाला ऐड कर दिया है और इसको अच्छी तरह चला दूँगी। और अब हम इसको कम से कम दो सीटी आने तक पकाएंगे। आप तीन सीटी भी ला सकते हैं अगर राजमा आपके अच्छी तरह नहीं पके तो। तीन सीटी के बाद इसको अच्छी तरह मैं ठंडा करूँगी और उसके बाद हम चेक करते हैं। तो ये देखिए राजमा का कलर बहुत अच्छा आया है, टेक्सचर बहुत अच्छा आया है और थिकनेस बहुत अच्छी है। मतलब हमें ज़्यादा बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं चाहिए, बहुत ज़्यादा पतली नहीं चाहिए। इसी तरीके का राजमा आप बाहर खाते होंगे। तो बस मैंने इसको एक कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर लिया है और अब इसमें मैं डालूँगी कसूरी मेथी। कसूरी मेथी की जगह आप धनिया भी डाल सकते हैं, पर मैंने खड़े गरम मसाले डाले हैं तो मैं अब इसमें गरम मसाले ज़्यादा ऐड नहीं कर रही हूँ क्योंकि घर पे ही संडे को बन रहा है तो लंच में ज़्यादा गरम मसाला ऐड नहीं कर रही हूँ। तो बस बन चुका है, अब हम सर्व करते हैं। और मैंने चावल भी सर्व कर लिए हैं, सैलेड भी तैयार है। और आप संडे के दिन इसको बनाइए, लंच में फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए और बहुत टेस्टी बनता है अगर इस मेथड से आप बनाने वाले हैं तो। आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, इसका कलर देख सकते हैं, बहुत अच्छा बना है। तो वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.